मैं आईरन मैन आपके लिए पढ़ रहा हूँ. प्रश्न छे निम्न प्रश्नों के उत्तर विस्तार में लिखिए. एक, कार्ल मार्क्स का द्वंद्र सिधान्त अत्वा वर्गवाद स्पष्ट कीजे. उत्तर, उन्नी सुई शतापदी के उत्तरार्द में जर्मनी के कार्ल मार ने ध्वंद्र सिधान्त प्रतिपादित किया. उसके मतानुसार 1. इतिहास अमूर्थ कल्पनाओं का नहोकर सजीव मनुश्यों का होता है. 2. मूलभूत आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए उपलब्ध अत्पादन साधनों के स्वरूत एवं स्वामित्व पर मनुश्य के पारस पर एक संबंध निर्भर होते है. 3. समाज के सभी घटकों को समान मातरा में इतपादन के साधन नहीं मिलते. इत्पादन सन्साधनों के असमान वित्रण के कारण समाज के वर्ग पर आधारित वशम विभाजन होने पर वर्ग संघर्ष शुरू होता है. 4. कि प्षेरी और के व्हिताले दूस अर्ष कुछकं और लड कि How